Shoaib और दीपिका ने अभी हाल फिलहाल में अपनी प्रेगनेंसी अनाउंस की है। आपको बता दें कि दीपिका तीन महीने प्रेग्नेंट है, जो कि यह बात काफ़ी टाइम से अपने सब्सक्राइबर और फ्रेंड्स से छुपा रही थी। हालांकि काफ़ी सारे न्यूज़ चैनल्स ने और मीडिया ने, या फिर ये कहे कि यूट्यूब मीडिया ने इस बात को पहले ही डिक्लेयर कर दिया था, पहले ही बोल दिया था। प्रियंका जो दीपिका जो बीमार चल रही है, बार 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 उनकी बीमारी की कि वो बीमार है इसलिए वो वीडियोस में नहीं आ रही है, वो रेस्ट पे है इसलिए वो वीडियोस में नहीं आ रही है। शबा के बर्थडे पर भी वो वीडियोस में काफ़ी कम आई थी, इसके बाद भी वो वीडियोस में काफ़ी कम आए, इंक्लूडिंग उनकी फैमिली ने उनकी और शोएब ने वीडियोस बनानी बंद कर दी थी। सिर्फ किस वजह से कि वो नहीं चाहते थे कि उनके सब्सक्राइबर बार बार ये सवाल पूछे कि आखिर क्या वो प्रेग्नेंट है या नहीं है। वो ये बात तीन महीने तक छुपा कर रखना चाहते थे। इसके पीछे उन्होंने एक काफ़ी बड़ा रीज़न बताया। सबसे पहले तो रीज़न यही था कि उनकी फैमिली इस चीज़ के लिए अलाउ नहीं कर रही थी, थी कि तीन महीने तक किसी को भी ये बताया जाए कि दीपिका प्रेग्नेंट है। दूसरी बात ये थी कि इससे पहले 2022 में फरवरी महीने में के आसपास भी दीपिका की प्रेगनेंसी हुई थी, जो कि कुछ ही दिनों बाद उनको Misscarrage हो गया था। तो इसी डर से कि कहीं इस बार भी कुछ ऐसा ना हो जाए या कुछ ऐसा हो जो कि हमें बाद में दुख दे या फिर बाद में इस चीज़ को झेलना पड़े, इसी वजह से उस दुख को उभरते हुए अब जो उन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव की है, इसको उन्होंने अपने फैंस से और सब्सक्राइबर से छुपाया है। तो ये काफ़ी बड़ी बात नहीं है जिसको इशू बनाया जाए कि प्रेगनेंसी क्यों छुपाई या कुछ भी है। तो इस तरीके की जो न्यूज़ है मोस्टली ब्लॉगर करते हैं कि भाई प्रेगनेंसी होते ही वो बता देते हैं, लेकिन दीपिका और शोएब के केस में थोड़ा ऐसा है कि ये जो है ब्लॉगर्स के साथ साथ सेलिब्रिटी भी है, इस वजह से ये बातें छिपा कर रखना इनके लिए जायज़ बनता है। और ये भी है कि हमें अब इनको ब्लेसिंग देनी चाहिए। आपका क्या कहना है इस बारे में? मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.